जय हिंद दोस्तों, आप सभी का एक बार फिर स्वागत है आपके अपने YouTube channel ShivaOnlineClasses में। दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपसे बात करने वाला हूं इंडियन आर्मी में निकली ऑफिसर्स की भर्ती के बारे में। तो दोस्तों यहां पर बहुत बड़ी भर्ती निकली हुई है। ये जो भर्ती है दोस्तों वो पूरी ऑल इंडिया भर्ती है, मतलब आप इंडिया के किसी भी स्टेट के रहने वाले हैं तो आप इस भर्ती में शामिल हो सकते हैं। और दोस्तों सबसे बड़ी बात यह है कि ये जो भर्ती है वो मेल और फीमेल दोनों के लिए है, ठीक है। तो इस वीडियो में हम आपके लिए इस भर्ती से रिलेटेड पूरी जानकारी देने वाले हैं, तो वीडियो में लास्ट तक बने रहिएगा। और दोस्तों अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर देना, और अगर चैनल पर नए हैं अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि हम अपने चैनल पर ऐसे ही वीडियोस लेकर आते रहते हैं। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं दोस्तों हमने ये नोटिफिकेशन डाउनलोड करके रखी हुई है, join Indian army JAG entry scheme twenty six course April twenty twenty one, ठीक है। तो दोस्तों ये जो भर्ती है वो शॉर्ट सर्विस कमीशन के तहत भर्ती होने वाली है। ये दोस्तों लॉ ग्रेजुएट की भर्ती है, मैन एंड वुमेन दोनों की। तो अगर आप इंडिया के किसी भी स्टेट के रहने वाले हैं और आप अनमैरिड मेल और फीमेल हैं और आपने दोस्तों लॉ किया है, मतलब एलएलबी किया है, तीन साल का एलएलबी कोर्स किया है ग्रेजुएशन के बाद, और पाँच साल का एलएलबी कोर्स किया है अगर आपने ट्वेल्थ के बाद, तो आप इस भर्ती में अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। यहाँ पर देख सकते हैं दोस्तों, applications are invited from unmarried male and female candidates law graduate for grant of short service commission in the Indian Army for Judge Advocate General branch. तो जे ए जी की फुल फॉर्म होती है दोस्तों judge advocate general, ठीक है। तो ये दोस्तों जो हमारा आर्मी का दोस्तों जो केसेस होते हैं उनके लिए ये जे ए जी ब्रांच को बनाया गया है। तो यहाँ पर जो एल एल बी किए हुए दोस्तों होते हैं ग्रेजुएट, उनकी भर्ती यहाँ पर ऑफिसर्स की होती है, ठीक है। आप इंडिया के किसी भी स्टेट के रहने वाले हैं दोस्तों तो आप इस भर्ती में शामिल हो सकते हैं। उसके बाद में आपकी जो दोस्तों इस भर्ती में शामिल होने के लिए एज लिमिट होगी वो होगी ट्वेंटी वन ईयर्स से ट्वेंटी सेवन ईयर्स तक। और आपकी जो एज देखी जाएगी दोस्तों वो एक जनवरी दो हज़ार इक्कीस के लिए होनी चाहिए। आपको आपकी जो डेट ऑफ बर्थ है वो दो जनवरी उन्नीस सौ चौरानवे से एक जनवरी दो हज़ार के बीच में होनी चाहिए, ठीक है। मतलब दो जनवरी उन्नीस सौ चौरानवे से एक जनवरी दो हज़ार के बीच में अगर आपकी डेट ऑफ बर्थ है तो आप इस भर्ती में अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। उसके बाद में दोस्तों आपको एजुकेशन क्वालिफिकेशन के बारे में बता दूं तो minimum fifty five percent marks in L L B degree, three years professional after graduation और five years after ten plus two, यानी कि अगर आप ट्वेल्थ के बाद में आपने ग्रेजुएशन मतलब एल एल बी की है तो आपके लिए पाँच साल का एल एल बी कोर्स अनिवार्य है, और अगर आपने ग्रेजुएशन के बाद में एल एल बी की है तो आपको तीन साल का कोर्स अनिवार्य है, ठीक है।
उसके बाद में दोस्तों यहाँ पर जो वैकेंसीज की बात कर लेते हैं तो वैकेंसीज यहाँ पर हैं टोटल आठ वैकेंसीज, ठीक है। पाँच हैं दोस्तों यहाँ पर मैन और थ्री हैं वुमेन के लिए, मतलब तीन वैकेंसी वुमेन और पाँच वैकेंसी मैन के लिए हैं, ठीक है। दोस्तों पहले शॉर्ट सर्विस कमीशन दस साल की होती थी, लेकिन अभी यहाँ पे चौदह साल तक आप शॉर्ट सर्विस कमीशन के तहत जॉब कर सकते हैं, ठीक है। उसके बाद में दोस्तों यहाँ पे मैं आपको एक चीज़ बताना चाहता हूँ, आपकी जो Selection के बाद में आपकी ट्रेनिंग होगी वो होगी दोस्तों फोर्टी नाइन वीक्स की ओटीए चेन्नई में, और उसके बाद में आपको इंडियन आर्मी में कमीशन कर लिया जाएगा। ये दोस्तों रैंक होती है इंडियन आर्मी में, जब आप सेलेक्टेड होंगे तो आपको सबसे पहले रैंक मिलेगी लेफ्टिनेंट, फिर आप दो साल बाद कैप्टन बन जाएँगे, उसके बाद में छः साल बाद मेजर, तेरह साल बाद लेफ्टिनेंट कर्नल, ठीक है। इसी तरह से ये पूरे रैंक दी गई है। यहाँ पर दोस्तों पे लेवल दिया गया है, आपके जो पे लेवल होगा दोस्तों वो छप्पन हज़ार सौ से एक लाख सतहत्तर हज़ार पाँच सौ के बीच में आपकी स्टार्टिंग पे लेवल होगी, ठीक है। उसके बाद में आपका जो एमएसपी यानी कि मिलिट्री सर्विस पे होगा दोस्तों, लेफ्टिनेंट टू ब्रिगेडियर का ये सेम होता है पंद्रह हज़ार पाँच सौ रुपये पर मंथ फिक्स्ड होता है ये, ठीक। तो ये है दोस्तों भर्ती। अगर आप इस भर्ती में शामिल होना चाहते हैं, अधिक डिटेल चाहते हैं तो मुझसे कमेंट करके कुछ भी पूछ भी सकते हैं। तो उम्मीद करते हैं दोस्तों वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर देना और हमारे YouTube channel ShivaOnlineClasses को सब्सक्राइब जरूर कर लेना। तो चलिए कल फिर मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।